Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 20th of December 2023. तो गाइस आज है तारीख 20 दिसंबर 2023 और है वेडनेसडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट न्यूज़पेपर को। कंप्लीट न्यूज़पेपर को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम। वहां पे जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। और अगर आप मेरे साथ में पर्सनली जुड़ना चाहते हो तो आप इंस्टाग्राम पे जा सकते हो। वहाँ पे जाके फिर से आपने लिखना है Deepak Yadav Education, मेरा प्रोफाइल मिलेगा जहाँ पे ऑलरेडी 14,000 से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। नाउ हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी को मैप में जाकर देखना है बाब एल मंडेब स्ट्रेट को कहां पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड। इसको अच्छे से मैप में देखना, then उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2023 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पे हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, इन्वेजिव स्पीशीज स्पेशलिस्ट ग्रुप, ये जो ग्रुप है ये कौन से संगठन को बिलोंग करता है ये आपने बताना है। Option number A the International Union for Conservation of Nature, जिसको हम आईयूसीएन के नाम से भी जानते हैं, या फिर option number B the United Nation Environment Programme, या फिर option number C the United Nation World Commission for Environment and Development, या फिर option number D the World Wide Fund for Nature. तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को उसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पे बोलता हूं। बाय the way इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहां से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहां पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। तो दोस्तों आप लोगों ने ये जो आर्टिकल्स हैं कहीं ना कहीं पढ़े होंगे, नहीं पढ़े हैं तो आज हम इनका डिस्कशन करेंगे ही। ये आपको पहले मैं कुछ सोर्सेज दिखा देता हूँ। आज से लगभग 2-3 दिन पहले से ही बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल्स पब्लिश हो रहे हैं कि जो कोविड नाइन्टीन है इसका एक वेरिएंट है J N dot one variant. ये वेरिएंट ने एक कह सकते हो लोगों के अंदर डर पैदा कर दिया है। दुनिया भर में कई सारी कंट्रीज़ में ये वेरिएंट के केसेस लगातार नज़र आ रहे हैं। इंडिया में भी यहाँ पे पहला केस हमको केरला में देखने को मिला। अभी तक ये केसेस की संख्या बढ़ चुकी है, 1800 के पार लोगों को यहाँ पे दोस्तों ये जो कोविड है ये हो चुका है, ऐसा बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल्स बता रहे हैं। तो आप यहाँ पे देख पाओगे। और इवन यहाँ पर मेंशन भी क्या है, it's better to start wearing mask again, ऐसा एक्सपर्ट्स ने बोला है केरला के अंदर में। इतना ही नहीं, सरकार ने यहाँ पर बोला है कि जो मास्क है उसको मैंडेटरी किया जाए। स्पेशली कर्नाटका की सरकार ने यहाँ पर बोला है कि इसको कंपलसरी कर दिया जाए कुछ समय के लिए, क्योंकि अभी हो क्या रहा है कि लोगों ने मास्क पहनना, सैनिटाइजिंग करना, ये सारी चीज़ें बिल्कुल छोड़ दी हैं। कोविड के समय पर अपने आप पर ये चीज़ें पीक पड़ती हैं, बट बाकी चीज़ें अभी के समय पर नहीं फॉलो की जा रही हैं। इतना ही नहीं दोस्तों, कोविड के केसेस जैसे जैसे तेज़ी से बढ़ रहे हैं, दुनिया भर में, चाहे वो सिंगापुर हो चाहे वो इंडोनेशिया हो, यहाँ सभी जगह पर मास्क को मैंडेटरी किया जा रहा है और ऐसे और भी आपको हज़ारों आर्टिकल्स देखने को मिल जाएंगे। तो इसके पीछे का रीज़न क्या है, J N dot one variant क्या है, क्या स्थिति बन रही है, बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं यहाँ पर डिस्कस करने के लिए। हर एक चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ, बस खाली आपने ध्यान से सुनना है। एग्जैक्टली होता क्या है पहले ये जानो। हाल ही में कोविड नाइन्टीन के केसेस कुछ राज्यों में और यूनियन टेरिटरीज में बढ़ते हुए नजर आए। ठीक है, अब जो पहला केस हमको देखने को मिला है ये कोविड नाइन्टीन का एक खतरनाक वेरिएंट है जिसका नाम है जे एन डॉट वन, जिसके बारे में यह मेंशन कर रखा है। अब जो ये वेरिएंट है इसके केसेस हमारे देश में पहली बार केरला में देखने को मिला। अब उसके बाद ये केसेस धीरे धीरे इंक्रीज हो चुके हैं। इस सिचुएशन को देखते हुए जो यूनियन हेल्थ सेक्रेटरी हैं सुधांश पंत, उन्होंने यहाँ पर एक लेटर इशू किया सभी स्टेट्स को, यूनियन टेरिटरीज को, और उनसे बोला कि देखो बिल्कुल आपने सतर्क रहना है, ये जो पैंडेमिक है ये कभी भी विस्फोट हो सकता है, तो इसको देखते हुए अपने आप को बिल्कुल सतर्क रखना है। जो भी प्रॉपर हमारे रूल्स एंड रेगुलेशंस थे जो हम कोविड में फॉलो कर रहे थे, उस तरीके की चीज़ों को वापस से इम्प्लीमेंट करना है। इतना ही नहीं, इन्होंने ये भी बोला है कि यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों को साथ में आना होगा, कोलैबोरेटिव एफर्ट्स लगाने होंगे ताकि इस इन्फेक्शन रेट को कम किया जा सके, क्योंकि जो ये कोविड नाइन्टीन वायरस है इसका सर्कुलेशन की स्पीड तेज हो चुकी है और ये ज़रूरी है हमें लगातार एफर्ट्स लगाना और इस पब्लिक हेल्थ चैलेंज को टैकल करना। हम नहीं चाहते कि जो स्थिति हुई थी एक समय पर वो स्थिति वापस से आए। इंडिया के अंदर में दोस्तों केवल सोमवार की बात कर रहा हूँ, यानी परसों को लगभग 260 नए कोरोना वायरस के इन्फेक्शंस रिकॉर्ड करे गए हैं और ये जो एक्टिव केसेस हैं ये इंक्रीज होकर 1828 हो चुके हैं और अभी के समय पर तो ये और बढ़ ही चुके होंगे, तो 1800 से भी ज़्यादा केसेस यहाँ पर हमको नज़र आ रहे हैं। और इतना ही नहीं, केरला के अंदर में कोरोना वायरस की वजह से एक इंसान की मृत्यु भी हुई है। ठीक है, और केरला में ही यहाँ पर जे एन डॉट वन जो ये कोविड वेरिएंट है वो हमको देखने को मिल रहा है। सबसे पहली बार यहीं से शुरुआत होती है। तो ये जो सब वेरिएंट है जे एन डॉट वन की, ये सबसे पहली बार तो अमेरिका में स्टार्ट हुआ। अमेरिका में डिटेक्ट किया गया था सितंबर 2023 में और ये वेरिएंट हमारा कोविड नाइन्टीन का एक और वेरिएंट होता है B A two eighty six variant, उसी का ही रिलेटिव है। ठीक है, जिसको हम लोग बोलते हैं पिरोला। तो पिरोला से ही रिलेशन है दोस्तों इस J N dot one variant का। अब ये वेरिएंट क्या है? वेरिएंट बेसिकली आप कह सकते हो जो कोविड है ना, ये जो वायरस है ये अपना रूप बदल लेता है। कैसे? म्यूटेशन के थ्रू। म्यूटेशन जैसे आपने देखा होगा कोविड का अगर आप फोटो वगैरह देखते हो तो ये वायरस इस तरीके से इसके ऊपर छोटे छोटे स्पाइक्स लगे हुए हैं, है ना। तो ये जो स्पाइक प्रोटीन है दोस्तों, इसी के अंदर में बहुत सारे चेंजेस होते हैं समय के साथ में, म्यूटेशंस जिसको हम बोलते हैं। और वो जो म्यूटेशन है वो चीज़ों को और ख़तरनाक भी बना सकता है। कुछ म्यूटेशंस होते हैं बहुत खतरनाक होते हैं, कुछ म्यूटेशंस का कोई भी यहाँ पर इम्पैक्ट नहीं पड़ता।
लेकिन वायरस में इस तरीके से चेंजेस होते होते कभी-कभी ये बहुत ही ज़्यादा खतरनाक बन जाता है। तो वही सिनेरियो हमें अभी जे एन डॉट वन के साथ में देखने को मिल रहा है, ठीक है। और इवन जो पिरोला वाला वेरिएंट था दोस्तों, जिसका रिलेटिव है ये जे एन डॉट वन, ये पिरोला वेरिएंट साइंटिस्ट को बहुत खटक रहा था। साइंटिस्ट ने इसको वेरिएंट ऑफ इंटरेस्ट में डाला और ये बोला कि इसके अंदर तो लगभग 30 से 40 म्यूटेशंस हो चुके हैं, इतने सारे बदलाव ये बहुत तेज़ी से कर रहा है अपने अंदर। तो ये भी यहाँ पर अभी एक कंसर्न वाली बात हमको देखने को मिल रही है। कंसर्न ये भी है कि जो ये पिरोला है दोस्तों, ये कहीं ना कहीं एक इंसान की इम्यूनिटी को ब्रेक कर सकता है। अब इम्यूनिटी ब्रेक हो जाएगी तो ऑब्वियस सी बात है उस इंसान को ये इन्फेक्शन बहुत बुरी तरह से पकड़ेगा और ये तेज़ी से फैलने भी, फैलने की भी अपने अंदर क्षमता रखता है। ऐसा यहाँ पर मेंशन किया गया है US Center for Disease Control and Prevention की साइट से। एक्सपर्ट्स का कहना यह है कि जो हमारी इम्यूनिटी है आज के समय पर, जो पुराने लोगों को इन्फेक्शन हुआ था, ये कोविड वगैरह हुआ था जिसको वैक्सीन्स वगैरह ली हैं, तो उनके अंदर एंटीबॉडीज़ डेवलप है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर उनको इतना ज़्यादा खतरा होगा नहीं यहाँ पर इस वेरिएंट से। लेकिन फिर भी हम जितना विजिलेंट रहेंगे, जितना सतर्क रहेंगे, उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि हो सकता है यहाँ पर ये वेरिएंट फिर और ज़्यादा बदलाव कर ले अपने अंदर, ठीक है। तो वो चीज़ यहाँ पर मेंशन की गई है। तो अभी हमारी केंद्र सरकार ने हमारे बाकी सारे राज्य सरकारों को एडवाइस भी दी है। एडवाइस दी है कि भैया कोविड नाइन्टीन कंट्रोल और मैनेजमेंट की जो रणनीतियां हैं फटाफट उसको इम्प्लीमेंट करना शुरू करो। स्टेट्स को एडवाइस दी गई है कि आपने पब्लिक हेल्थ मेजर्स को, जितने भी ज़रूरी इंपॉर्टेंट मेजर्स हैं उसने इम्प्लीमेंट करने होंगे। प्रॉपर अरेंजमेंट्स बना के चलना होगा जिससे इस इन्फेक्शन के ट्रांसमिशन को हम रोक सकें। रोकना ज़रूरी है, जो केसेस आ रहे हैं प्रॉपर ट्रीटमेंट देना ज़रूरी है, क्योंकि अगर छूट दी गई तो इसी तरीके से वो 1 से 2, 2 से 4, 4 से 8, 8 से 16, इस तरीके से जो केसेस है वो इंक्रीज होते चले जाएंगे। तो हमारी केंद्र सरकार ने सभी स्टेट्स से बोला है और इनके ऊपर जोर दिया है कि आप टेस्टिंग प्रैक्टिस को शुरू करो जल्द से जल्द। जो कोविड नाइन्टीन की टेस्टिंग होती है सभी डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर इंप्लीमेंट करो। R T P C R testing की शुरू, शुरुआत करने की यहाँ पर बातचीत की जा रही है, ठीक है, क्योंकि टाइम से अगर केस डिटेक्ट हो जाएंगे, उनको ट्रीटमेंट दे दिया जाएगा तो कोविड रुक जाएगा। अगर लापरवाही की तो अगेन ये एक्सपांड होता हुआ चले जाएगा, ठीक है। और इवन कर्नाटका की सरकार ने मैंडेटरी कर दिया है, और इवन जो 60 साल से ज़्यादा के यहाँ पर इंसान हैं उनके लिए भी बहुत ज़्यादा मैंडेटरी कर दिया गया है। केरला के अंदर कई सारे डिस्ट्रिक्ट्स में अलर्ट जारी कर दिया गया है जो बुजुर्ग लोग हैं स्पेशली उनके लिए। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्यों तो दोस्तों, क्योंकि ये जो केस है मैंने जैसा बोला कि ये सिंगापुर में भी नज़र आ रहा है और इंडोनेशिया में भी नज़र आ रहा है। तो सिंगापुर में जो हमने देखा है वो हाल थोड़ा ज़्यादा बेकार है। सिंगापुर में जितने भी यहाँ पे बुजुर्ग लोग हैं दोस्तों, उनको सबसे ज़्यादा अफेक्ट किया है यहाँ पर ये कोविड नाइन्टीन का ये वाला वेरिएंट, ठीक है। तो ये यहाँ पर मेंशन किया गया। और अभी तक अगर आप देखोगे हॉस्पिटलाइजेशन तेज़ी से इंक्रीज हो रहा है कई सारे कंट्रीज़ के अंदर में, तो हमें ध्यान रखना होगा स्पेशली जो बुजुर्ग लोग हैं उनका। और उनका ध्यान भी आप तभी रख पाओगे जब अपना ध्यान रखोगे, क्योंकि एक इंसान को हुआ तो घर में फैलने के 100% चांसेस बढ़ जाते हैं।
ठीक है, तो इसके लिए कोई वैक्सीन वगैरह नहीं, आप हम लोग वैक्सीन ले चुके हैं, वैसे इसके लिए कोई एडिशनल शॉट की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हो सकता है यहाँ पर इसमें एक एडिशनल शॉट ऐड कर दिया जाए कि भाई एक और एडिशनल शॉट आपने लेना है जिससे ये कंट्रोल हो पाएगा, लेकिन ऐसा भी कुछ नहीं है। लेकिन अगर हम थोड़ा सा भी लापरवाही करते हैं तो हो सकता है यहाँ पे प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाए। ये खुद यहाँ पे अलग-अलग आर्टिकल्स में गवर्नमेंट की साइट से मेंशन कर रखा है। आई होप आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी हैं बढ़िया तरीके से। चलिए आगे आते हैं उसके बाद में नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल हमारे The Hindu Newspaper में, यार मैं आज पता है ये पेज नंबर गलत लिख दिया, मैंने ये इसको आज एडिट ही नहीं किया है, तो इसको यहाँ पे स्किप कर देना। आपको पहले ही बता रहा हूँ ये पेज नंबर रॉन्ग डले हुए हैं क्योंकि मैंने ध्यान नहीं दिया। अब जब मैं वीडियो में आ चुका हूँ यहाँ तक तब मुझे याद आ रहा है आज तो मैंने पेज नंबर ये डाले ही नहीं है। ठीक है, तो हमारे Newspaper में किसी ना किसी पेज पर ये आर्टिकल आपको देखने को मिल जाएगा जहाँ पे बात की जा रही है जो हमारा हाउस पैनल है वो डाउट कर रहा है किस चीज़ को लेकर, हमारी केंद्र सरकार का जो डेटा है लंपी स्किन डिजीज़ को लेकर उस चीज़ के ऊपर। अब ये पूरा मैटर क्या है वैसे मैं आपको बता दूं तो जीएस पेपर नंबर 2 हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट टॉपिक है। लंपी स्किन डिजीज़ एक ऐसा टॉपिक है जो कि पिछले पूरे साल न्यूज़ में रहा, इस साल की शुरुआत में न्यूज़ में रहा, नाउ वापस से ये चर्चा में आ चुका है। पहले मैं आपको बताता हूँ एग्जैक्टली हुआ क्या। तो जो हमारे यूनियन एनिमल हस्बेंड्री मिनिस्ट्री है, ठीक है, तो उनका जो डेटा है, उनका डेटा ये बोलता है कि 2 लाख से ज़्यादा जो कैटल्स हैं, जो बफलोज हैं, गाय भैंस हैं, इनकी जान गई है 2022 और 2023 में लंपी स्किन डिजीज़ की वजह से। ये इनका डेटा बोलता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर बोला जा रहा है ये डेटा के ऊपर कहीं ना कहीं डाउट है, ये डेटा गलत हो सकता है, ऐसे यहाँ पर कोई चीज़ बताई जा रही है कि यहाँ पर अभी भी गैप ज़्यादा है, एक्चुअल रियलिटी कुछ और होगी। तो पैनल ने बोला है कि जो एक्यूरेट डेटा है वो हमें चाहिए और एक्यूरेट डेटा से हम अंडरस्टैंड कर पाएंगे इस लंपी स्किन डिजीज़ की सिचुएशन की इसने कितना ज़्यादा हाहाकार मचाया था। आप इमेजिन करो 2 लाख नंबर, ये थोड़ा ज़्यादा होता है, ठीक है, कि 2 लाख गाय भैंसों की जान गई थी इस लंपी स्किन डिजीज़ की वजह से। और अभी यहाँ पर ये जो डिजीज़ है ये वापस से न्यूज़ में आ चुकी है क्योंकि यहाँ पर हमने देखा है इसको लेकर कुछ स्पेसिफिक रिपोर्ट्स आई हैं। वो रिपोर्ट्स क्या हैं अभी आपको बताऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पर रिकमेंड किया गया है आ, सेंटर से, केंद्र सरकार से बोला गया है कि भाई आप इंश्योर करो एक प्रॉपर कंपाइलेशन तैयार करो डेटा का और वो डेटा हमको प्रोवाइड करवाओ, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों ये जो बीमारी है ये कहाँ कहाँ पे फैली थी, 23 राज्यों में फैली थी, स्पेशली राजस्थान, महाराष्ट्र, गुजरात और यहाँ पे साथ ही साथ में पंजाब, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा और कर्नाटका। ये जो स्टेट्स हैं यहाँ पे थोड़े ज़्यादा बुरा हाल थे। बाकी कई सारे स्टेट्स में भी फैली थी लेकिन यहाँ पे स्थिति ज़्यादा गंभीर थी। आप ये देखो कि फरवरी 2023 तक लगभग 1,85,841 कैटल्स की जान जा चुकी थी इस बीमारी की वजह से, ठीक है। और फिर उसके बाद में बोला जा रहा है कि बत्तीस लाख तिहत्तर हज़ार सात सौ बासठ यानी thirty two lakh seventy three thousand seven sixty two जो कैटल्स थे वो इन्फेक्टेड थे, उनको ये इन्फेक्शन हो चुका था लंपी स्किन डिजीज़ का। काफ़ी सारे बच गए लेकिन इनमें से 2 लाख के करीब कैटल्स की जान गई।
तो इसी की वजह से अभी कह सकते हो कि कई सारे गाय भैंसों को लगभग बोला जा रहा है कि आठ करोड़, सॉरी हिंदी में बोल दे, इंग्लिश में बोल देता हूँ, eight crore eighty one lakh seventy seven thousand six forty nine जो कैटल्स हैं इनको वैक्सीनेट कर दिया गया है, इनको वैक्सीन प्रोवाइड करवाई गई है इस लंपी स्किन डिजीज़ के रिगार्डिंग। तो ये बीमारी इतनी खतरनाक हो चुकी थी एक समय पर, आज के समय पर इसको कंट्रोल कर लिया गया है, प्रॉपर वैक्सीन है हमारे पास में। तो क्या है लंपी स्किन डिजीज़, ये एग्जामिनेशन में पूछा जाएगा। ये जो आर्टिकल है काम का नहीं है, ये तो आपका एक जरिया मिल चुका है कि हाँ ये आर्टिकल न्यूज़ में, तो यहाँ से एग्जाम में क्या मिलेगा। तो एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा लंपी स्किन डिजीज़ को लेकर, क्या है बीमारी। आओ अब थोड़ा सा बैकग्राउंड डेटा डिस्कस करते हैं जो आपके नोट्स होंगे स्पेशली। लंपी स्किन डिजीज़ के पीछे का मेन कारण क्या है? तो दोस्तों ये बीमारी होती है एक इन्फेक्शन की वजह से, ठीक है, और गाय भैंसों में ज़्यादातर ये बीमारी फैलती है। फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने यहाँ पर यह बोला इसका जो मोर्टेलिटी रेट है वो दस परसेंट से कम है, जान कम जाती है, मतलब जान जाने के चांसेस कम होते हैं, लेकिन फिर भी अगर सही से प्रोटेक्शन नहीं दी गई तो उस गाय भैंस की जान जा सकती है। सबसे पहला केस लंपी स्किन डिजीज़ का दुनिया में निकल कर आया था जाम्बिया के अंदर नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में। फिर उसके बाद धीरे धीरे करके दोस्तों ये इन्फेक्शन फैलता हुआ चला गया। अगर एक गाय या किसी भैंस को हो जाए इन्फेक्शन, और इन्फेक्शन होने के बाद में उसकी स्थिति इस तरीके से हो जाती है, बॉडी के ऊपर काफ़ी सारी गांठें पड़ जाती हैं, बॉडी काम करना बंद कर जाती है, जो मिल्क देने की ताकत होती है वो भी यहाँ पर कम हो जाती है। ये एलर्जिक रिएक्शन है दोस्तों। और फिर उसके बाद में मच्छर जो होता है ना या कीड़े होते हैं, इनको काटने के बाद में अगर दूसरे गाय भैंस को काट लें तो उनको भी ये बीमारी फैलती रहती है। तो ये ट्रांसमिशन इसका खतरनाक है, जिसकी वजह से हमको ये हाल देखने को मिला कि लाखों में जान गई है कैटल्स की। ट्रांसमिशन की बात करेंगे तो लंपी स्किन डिजीज कैसे फैलता है? देखो होता क्या है, जब मच्छर होता है, मॉस्क्यूटोज हैं या फ्लाइज हैं छोटे मोटे, ठीक है, वो यहाँ पे एक लंपी स्किन डिजीज वाले गाय या भैंस को काटेंगे, ठीक है, और उनका जो इन्फेक्शन है वो दूसरे गाय या भैंस में ये पहुंचा देंगे। तो यहाँ पे मॉस्क्यूटोज का एक बहुत बड़ा रोल होता है ट्रांसमिशन में। इसके सिम्टम्स क्या हैं? सबसे पहला जो लक्षण है लंपी स्किन डिजीज का वो है बुखार होना, ठीक है, आईज और नोज यहाँ पर कहीं ना कहीं कह सकते हो वो अफेक्ट होती हैं। उसके अलावा स्किन के ऊपर इस तरीके से मैंने आपको बताया जो ये छोटी छोटी गांठें हैं वो पड़ने लगती हैं, स्किन खराब होने लगती है। साथ ही साथ में उस एनिमल की जो भूख है वो ख़त्म हो जाती है, वो सही से खाना नहीं खा पाते, और इसकी वजह से क्योंकि कुछ खाएंगे नहीं तो मिल्क का प्रोडक्शन कैसे होगा, तो इसी की वजह से मिल्क का प्रोडक्शन भी कम हो जाता है। नाउ सवाल है प्रिवेंशन और ट्रीटमेंट का। तो आज के समय पर इंडिया में लंपी स्किन डिजीज को लेकर एक वैक्सीन है, एक पुरानी वैक्सीन है गोट पॉक्स, ठीक है। तो गोट पॉक्स यानी जब बकरियों में फैलती है दोस्तों, ठीक है, उनमें भी ऐसी एक बीमारी फैलती है। शीप पॉक्स वायरस भी यहाँ पर एक ऐसी वायरस है जो शीप में फैलता है, भेड़ों में फैलता है। तो उनके लिए एक वैक्सीन तैयार की गई थी और वही same vaccine lumpy skin disease को भी ठीक करने में कामयाब है। तो दोस्तों यहाँ पर ये जो वैक्सीन हम लोग यूज़ कर रहे हैं ये एक हेट्रोजेनस वैक्सीन है जो कि कहीं ना कहीं कैटल्स को भी प्रोटेक्शन दे सकती है, शीप और गोट को भी प्रोटेक्शन दे सकती है। तो गोट पॉक्स, शीप पॉक्स और लंपी स्किन डिजीज, क्योंकि ये जो तीनों की तीनों बीमारियां हैं तीनों एक ही जीनस से बिलोंग करती हैं जिसका नाम है कैप्री पॉक्स वायरस।
बाकी ये तो मैंने आपको बताया, लेकिन इसके लिए एक अलग से वैक्सीन भी बनाई गई है जिसका नाम है लंपी प्रो वैक वैकेंड। तो ये बेसिकली यहाँ पर एक और वैक्सीन है जिसको जॉइंटली आईसीएआर के नेशनल रिसर्च सेंटर ने यहाँ पर तैयार किया है, ठीक है, और इंडियन वेटनरी रिसर्च सेंटर ने तैयार किया है। और इस वैक्सीन का जो मेन टारगेट है वो यही है कि जो ये हमारी कैटल्स हैं इनको लंपी स्किन डिजीज वायरस से बचाया जा सके। और ये वैक्सीन के अंदर बोला जाता है, दावा दिया जाता है कि हंड्रेड परसेंट प्रोटेक्शन ये प्रोवाइड करवा सकती है हमारे कैटल्स को। समझ गए? वैसे आज के समय पर कोई भी ऐसा एंटीवायरल ड्रग नहीं है, कोई दवाई नहीं है जो इस लंपी स्किन डिजीज़ को ठीक कर सके। केवल और केवल वो वैक्सीन है जिसको तैयार किया गया है, ठीक है, ये बात ध्यान में रखना है। और कहीं ना कहीं दोस्तों अगर ट्रीटमेंट की बात करेंगे तो इसमें थोड़ा बहुत सपोर्ट प्रोवाइड करवाया जाता है जो भी लंपी स्किन डिजीज़ वाले एनिमल्स होते हैं, जैसे उनको ट्रीटमेंट करना, स्किन के ऊपर जो उनकी खाल जो बेकार हो चुकी है उसका ट्रीटमेंट करना, एंटीबायोटिक्स वगैरह प्रोवाइड करवा देना, दर्द के लिए पेन किलर दे देना, ठीक है, बस ऐसे यहाँ पर थोड़ा केयर किया जाता है इनका। वैसे कोई स्पेसिफिक ट्रीटमेंट नहीं था, लेकिन अब ट्रीटमेंट लाया जा रहा है एक नई वैक्सीन, जैसे मैंने आपको बताया लंपी प्रो वैकेंड, यहाँ पर एक नई वैक्सीन आपको नजर आएगी। तो लंपी स्किन डिजीज कैसे होता है? पॉक्स वायरस की वजह से होता है, जैसे मैंने आपको बताया। फैलता कैसे है? मॉस्किटो के ट्रांसमिशन की वजह से। और कहीं ना कहीं दोस्तों अगर आप सिम्टम्स देखोगे तो बहुत सारे सिम्टम्स बॉडी के खाल के ऊपर में गांठें पड़ने लगती हैं, जैसे मैंने आपको बताया। ट्रीटमेंट के बारे में हम डिस्कस कर ही चुके हैं। इसका इफेक्ट क्या होता है? मिल्क प्रोडक्शन कम हो जाता है, मेल फर्टिलिटी रेट कम हो जाता है, वेट लॉस होने लगता है, प्रेगनेंसी लॉस होने लगता है जानवरों के अंदर में। लंपी स्किन डिजीज रिपोर्ट किया गया है India, Bangladesh, Nepal, China, Vietnam, Myanmar, Thailand में भी। तो हर जगह पर ये केसेस आपको देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। बाकी लंपी स्किन डिजीज के बारे में और कुछ पढ़ना है तो ये चार फोटोज और हैं, इसको आप पढ़ सकते हो कि भाई लास्ट ईयर 2022 में क्या हालात थे, ये सारा का सारा स्पेसिफिक डेटा आपको दिया गया है। क्योंकि दोस्तों आपसे अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि लंपी स्किन डिसीज भारत के लिए एक चिंता कैसे बन सकता है, चिंता इसलिए भी बन सकता है क्योंकि इंडिया जो है दुनिया का सबसे बड़ा दूध का उत्पादक है, मिल्क प्रोड्यूसर है। और अगर लंपी स्किन डिजीज़ की वजह से इतने सारे एनिमल्स की जान गई जाएगी तो इसकी वजह से दोस्तों ऑब्वियस सी बात है मिल्क का प्रोडक्शन कम हो जाएगा, तो इंडिया के जो यहाँ पर ये स्टेटस है वो स्टेटस हमारे पास से छिन जाएगा। तो एक चिंताजनक सिनेरियो भी आपको ये देखने को मिल जाता है। आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दोस्तों, अगर आप लोग हमारे पेड ग्रुप्स को ज्वाइन करना चाहते हो तो आपके पास में एक बढ़िया मौका है इसको ज्वाइन करने का। यहाँ पर डेली करंट नोट्स के पीडीएफ वगैरह आपको प्रोवाइड करवाए जाते हैं डेली बेसिस पे, यानी कि जैसे अभी हमने दो आर्टिकल डिस्कस किए, बैकग्राउंड डेटा आपको दिया गया है, वो बैकग्राउंड डेटा अगर आप लिखने बैठोगे, घंटों लगा दोगे, तो आपकी टाइम की बचत के लिए इसका एक प्रॉपर पीडीएफ दिया जाता है इस पूरे क्लास का। ये जो पूरी क्लास चली है दोस्तों, इसके ई नोट्स आपको दिए जाते हैं डेली बेसिस पे। और वो जो पीडीएफ है वो प्रिंटेबल फॉर्म में होता है, चाहो तो आप उसका प्रिंट आउट निकलवा सकते हो। हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में होता है, बिल्कुल सिंपल होता है, कोई फोटोज़ नहीं, आराम से आप उसको रीड कर सकते हो। वो आपका जैसे नोट्स बनाते हो ना आप, कुछ उस प्रकार का वो पीडीएफ होता है।
तो लिखने की ज़रूरत में आपको पड़ेगी नहीं, टाइम वेस्ट करना नहीं है, आप केवल वीडियो देखो, बाकी अपनी पढ़ाई पर लग जाओ, क्योंकि सारा कंटेंट ग्रुप में डाल दिया जाता है, पेड ग्रुप के अंदर में। और अच्छी बात है वहाँ पे सारा कंटेंट सिक्योर है दोस्तों, डेट वाइज कंटेंट पड़ा हुआ है, जब मन चाहे किसी भी तारीख का पीडीएफ ओपन किया, पढ़ लिया, डाउनलोड किया, डिलीट किया, जो मन क्या किया, ठीक है। क्योंकि आपको सिक्योर करने की ज़रूरत भी नहीं है कि भाई मैं स्टोरेज का इशू होगा, कितना पीडीएफ स्टोर करके रखूं, ये क्या क्या कलेक्शन करूं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं पैदा होने वाली, सब कुछ वहीं पर है। डाउनलोड करो, पढ़ो, डिलीट कर दो, डोंट वरी, ठीक है। तो दोस्तों इस ग्रुप को ज्वाइन करने का जो फी पेमेंट है वो भी बहुत मिनिमम है, just four nine nine for the life time access. जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए तब तक आप चार सौ निन्यानवे में इस ग्रुप को ज्वाइन करके रख सकते हो। ये अमाउंट आप इधर उधर खर्च कर देते होंगे, कभी वेस्ट भी कर देते होंगे, गारंटी है आप कुछ दिन बाद ये इन्वेस्टमेंट करने के बाद आपको लगेगा कि यार मेरा अमाउंट जो है वो रिकवर हो चुका है, लेकिन बेनिफिट्स आपको लंबे समय तक मिलते रहेंगे। और इस ग्रुप को ज्वाइन करने का प्रोसेस क्या है, व्हाट्सएप पर जाना, यहाँ पर आपको एक नंबर दिया गया है eight five three four eight seven double three six eight, इस नंबर पर मैसेज कर देना कि मुझे ये ग्रुप ज्वाइन करना है, I want to join this group, इस प्रकार का कोई भी मैसेज कर देना। आपको वहाँ पे पेमेंट का प्रोसेस मिलेगा और पेमेंट के प्रोसेस से ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको डेमो वीडियो का लिंक भी मिलेगा। आप पूरे डेमो वीडियो को चेक करना कि भाई क्या क्या फ़ायदे हो रहे हैं, अपने आप को सेटिस्फाई करने के बाद में जाकर अपना ये इन्वेस्टमेंट करना, ठीक है। चलिए बाकी यार मेक श्योर करना वीडियो में जो लाइक का बटन है उसको भी प्रेस कर दिया करो। आप लोगों से एक रिक्वेस्ट होती है यार, जो टारगेट है हमारा डेली बेसिस पे पाँच हज़ार लाइक्स का होता है, प्लीज़ आप लोग सपोर्ट करके इस टारगेट को पहुंचा सकते हो। चलिए आगे आते हैं अगले आर्टिकल पर। Next article GS paper number two international relations के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो अभी जो इसराइल के प्रधानमंत्री हैं बेंजामिन नेतन्याहू और भारत के प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी जी, दोनों के बीच में फ़ोन कॉल पर डिस्कशन हुआ है। नेतन्याहू का कॉल आया था पीएम मोदी के साथ में और ये जो कॉल है इस पर डिस्कस किया गया है रेड सी के अंदर में जो मैरीटाइम थ्रेट बना हुआ है इसको कैसे टैकल किया जाए। जो कि आपको पता है दोस्तों रेड सी एक इंपॉर्टेंट एरिया है। अगर मैं आपको फोटो दिखाऊं तो ये आपको पीछे इसराइल नजर आएगा, ठीक है, ये आपको इसराइल दिख रहा होगा और ये ईरान है, पीछे पाकिस्तान है, पाकिस्तान से इधर जाओगे तो इंडिया है। रेड सी कहाँ पर है? तो रेड सी ये रहा। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एरिया है। क्यों? क्योंकि रेड सी से जब आप ऐसे गुजरते हो ना तो यहीं पर आता है स्वेज कैनाल। इस स्वेज कैनाल के माध्यम से हम क्या करते हैं, ऊपर मेडिटेरेनियन सी में पहुंचते हैं और, और मेडिटेरेनियन सी से ऊपर यूरोप में, ग्रीस वगैरह से यहाँ पर सीधा यूरोप में पहुंच पाते हैं। समझ गए? तो ये जो पर्टिकुलर एरिया है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है, रेड सी स्पेशली ये वाला, ठीक है। अब रेड सी में घुसने के लिए आपको एक स्ट्रेट के थ्रू गुजरना पड़ता है। एक स्ट्रेट मतलब एक छोटा सा रास्ता है जो कि दो समुद्र के हिस्से को कनेक्ट कर रहा है, रेड सी को कनेक्ट कर रहा है, अरेबियन सी को कनेक्ट कर रहा है। क्या कनेक्ट कर रहा है? ये वाला स्ट्रेट, ये पतली सी गली, ये जो गली है इसको बोलते हैं बाब एल मंडेब स्ट्रेट, ये नाम ध्यान रखना, ठीक है। आज आपसे मैप में यही क्वेश्चन पूछा गया है कि बाब एल मंडेब स्ट्रेट कहाँ पर है।
तो दोस्तों हुआ क्या, इजराइल भी अपना बहुत सारा ट्रेड करता है। इजराइल का आप देख पा रहे होंगे हल्का सा बॉर्डर लगता है रेड सी से, ये रहा इजराइल है ना, इसका बॉर्डर यहाँ पे रेड सी में। इनके जहाज़ इधर से उधर निकलते रहते हैं, व्यापार करते हैं काफ़ी सारी कंट्रीज़ के साथ में। तो जब ये जहाज़ इधर रेड सी से गुजर रहे होते हैं तो यमन के जो हूती रेबल्स हैं, जो इसराइल के बिल्कुल खिलाफ में खड़े हैं, ये इसराइल के जहाज़ के ऊपर अटैक करते हैं। ये फोटो आप देख रहे होंगे, बीच में एक जहाज़ को जब्त भी कर लिया गया था। ये आप देख पा रहे होंगे यमन का जो हेलीकॉप्टर है वो उतरेगा, लोग इनको जब्त करेंगे। ठीक है, क्यों? यमन का सपोर्ट है पैलेस्टीन को लेकर। ठीक है, यमन सपोर्ट करता है पैलेस्टीन को, और इसराइल और पैलेस्टीन का विवाद आपको पता ही है कि पूरा मुद्दा क्या है। तो इसको लेकर इसराइल और भारत के जो प्रधानमंत्री हैं इनके बीच में रेड सी की मैरीटाइम सिक्योरिटी को लेकर ये डिस्कशंस हुए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और इनके बीच में जो टेलीफोन डिस्कशन हुआ है दोस्तों, इसमें स्पेशली जो हूती मिलिटेंट्स हैं यमन के, उनके ऊपर भी स्पेशल फोकस किया है। ये कहीं ना कहीं कोशिश कर रहे हैं इसराइल को रेड सी में रोकने की, ठीक है, जिसको लेकर यूएस भी इसराइल का साथ दे रहा है, वो तो साथ लंबे समय से दे भी रहा है। ठीक है, ये बात यहाँ पर बोली जा रही है क्योंकि ये कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा चैलेंज बनता चले जाएगा अगर हर एक कंट्री से यहाँ पर इस तरीके से निपटना होगा। ठीक है, फिर इससे जो बहुत सारी दिक्कतें हैं वो यहाँ पर पैदा होती हुई नजर आएंगी। तो कई बार हूती रेबल्स ने अटैक करा है इसराइल के जहाज़ के ऊपर में, वो जहाज़ के ऊपर अटैक करना सही नहीं है। इस थ्रेट को टैकल करने के लिए यहाँ पर इंडिया और इसराइल साथ में आए, इस प्रकार की मांग यहाँ पर बेंजामिन नेतन्याहू की है। बात क्लियर हो गई, समझ गए? चलिए अब करना क्या है, ये आर्टिकल आपका एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। एग्जाम के लिए जो चीज़ इंपॉर्टेंट है वो है रेड सी और दूसरा बाब एल मंडेब स्ट्रेट। तो चलो पहले रेड सी के बारे में कुछ स्पेसिफिक डेटा, कुछ फैक्ट्स जान लेते हैं क्योंकि प्रीलिम्स में आपसे पूछा जाएगा। मैं आपको बता दूं, ब्लैक सी को लेकर UPSC ने सवाल पूछा हुआ है, मेडिटेरेनियन सी को लेकर UPSC ने सवाल पूछा हुआ है। एक और सी है यार, मुझे याद नहीं आ रहा क्योंकि सी को लेकर बहुत क्वेश्चंस पूछे गए हैं जो मैं आपको डिस्कस करवा चुका हूं। ब्लैक सी, मेडिटेरेनियन सी के बारे में ऑलरेडी पढ़ा चुका हूं। ठीक है, अच्छा डेड सी, हाँ डेड सी को लेकर भी सवाल पूछा हुआ है। रेड सी के बारे में और जान लेना दोस्तों, क्वेश्चन बन सकता है। ठीक है, रेड सी कहां पर है? अब ये अफ्रीका और एशिया का जो कॉन्टिनेंट है उसके बीच में है। कहोगे अफ्रीका एशिया, ये कहां पे आ गए हम? तो ये तो आपको एशियन वाला कॉन्टिनेंट देखने को मिल जाएगा, हम मतलब मिडिल ईस्ट वाला रीजन है, इधर एशिया है, ठीक है, उसका पोर्शन में आ गया। और ये अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है, सूडान, इथियोपिया, साउथ सूडान, ये सब अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है। तो ये कॉन्टिनेंट अलग है, ये कॉन्टिनेंट अलग है, दो इन कॉन्टिनेंट के बीच में यहाँ पर रेड सी है, आपको ये दिख रहा होगा। सिंपल, आगे आते हैं। दुनिया की सबसे ज़्यादा सैलिन बॉडी है ये, ऐसा बोला जाता है, उनमें ही आती है सैलिन बॉडी की लिस्ट में, बहुत खारा पानी यहाँ पर पाया जाता है। रेड सी के आसपास कौन कौन से देश हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मार्क कर लेना। Egypt, Saudi Arabia, Yemen, Sudan, Eritrea और जिबूटी। अगर हम देखना स्टार्ट करें तो ये रेड सी है, ये रहा इजिप्ट, ये रहा सऊदी अरेबिया, ये रहा यमन, ये रहा सूडान, ये रहा एरिट्रिया, ये रहा नीचे यहाँ पर जिबूटी, और ऊपर यहाँ पर इसराइल का एक छोटा सा पोर्शन भी आपको देखने को मिल जाता है वैसे। ठीक है, तो ये सारी कंट्रीज़ हैं जो कि इसके साथ में बाउंड्रीज़ को शेयर करती हैं। आगे आते हैं। अब दोस्तों ये जो हमारा रेड सी है ये इंडियन ओशन से जुड़ा हुआ है। कैसे जुड़ा हुआ है? बाब एल मंडेब स्ट्रेट अभी मैंने आपको बताया, तो गल्फ ऑफ एडन, ये हो गया हमारा गल्फ ऑफ एडन, ये हो गया बाब एल मंडेब स्ट्रेट, ये हो गया रेड सी। तो रेड सी इस तरीके से कनेक्ट हुआ है अरेबियन सी से और अरेबियन सी नीचे इंडियन ओशन से जुड़ा हुआ है। तो रेड सी का कनेक्शन सीधा इंडियन ओशन से हमको नजर आता है, सिंपल बात है। रेड सी के नॉर्थ में अगर आप देखोगे तो सिनाई पेनिनसुला भी आता है, गल्फ ऑफ अकाबा और गल्फ ऑफ स्वेज भी वहीं आता है। बहुत आसान है, यहाँ पर आप देखोगे तो गल्फ ऑफ स्वेज कहाँ है? ये है वो गल्फ जिसके थ्रू, इसको हम स्वेज कनाल भी बोलते हैं, यहीं से जहाज पार निकल पाते हैं उधर ऊपर मेडिटेरेनियन सी के अंदर में, ठीक है। तो ये हो गया हमारा गल्फ ऑफ स्वेज, और ये वाला जो गल्फ है ये कहलाता है यहाँ पे गल्फ ऑफ अकाबा, ठीक है। तो गल्फ ऑफ स्वेज हो गया, गल्फ ऑफ अकाबा हो गया। एक चीज़ और रह गई, सिनाई पेनिनसुला। तो सिनाई पेनिनसुला दोस्तों ये है, आपको पता है ना, एक सेकंड को मैं इसको क्लियर कर देता हूँ तो आपको अच्छे से दिखाई देगा। अभी तो मैं सभी क्लियर कर देता थोड़ी देर <laughs> अब आपको दिख रहा होगा। तो यहाँ पर ये आपको नज़र आ रहा होगा, ठीक है। एक ऐसा लैंड जो कि तीनों तरफ पानी से घिरा होता है उसको बोलते हैं पेनिनसुला। तो ये पेनिनसुला जो है ये भी एक ऐसी लैंड है जो तीनों तरफ समुद्र से घिरा हुआ है, इसको बोलते हैं सिनाई पेनिनसुला। हाल ही में न्यूज़ में भी था, ये इजिप्ट का एक पोर्शन है, ठीक है। और इसी के माध्यम से जो गाजा पट्टी है उसका एक बॉर्डर भी लगता है यहाँ पर। क्लियर? चलिए आगे आते हैं, उसके बाद मैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अच्छा अभी रुक जाओ, अभी नेक्स्ट आर्टिकल नहीं है, अभी ज़रा बाब एल मंडेब स्ट्रेट के बारे में भी कुछ बेसिक तथ्य जान लेते हैं जो कि पूछे जा सकते हैं। तो ये जो स्ट्रेट है वैसे आप समझ चुके हो अरेबिया अफ्रीका के बीच में है और रेड सी को गल्फ ऑफ एडन और इंडियन ओशन के साथ में जोड़ता है, सिंपल सी बात है। हाँ, ये जो जगह है ना, ये जो रेड सी है, ये इतना इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर दुनिया का सबसे ज़्यादा जो कच्चे तेल का व्यापार वगैरह वो यहीं से हो रहा है, इसी रास्ते से हो रहा है, ठीक है। इसके आसपास बॉर्डर कौन कौन से हैं? बाब एल मंडेब के पास में तो Arabian Sea, sorry Yemen, Arabian Peninsula, Djibouti, Eritrea, ठीक है। अगर हम लोग इसको मैप में देखें तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। ये हो गया हमारा बाब एल मंडेब स्ट्रेट, ये रहा येमेन, ये रहा एरिट्रिया, ये रहा जिबूटी, ये रहा सोमालिया। ये सब कंट्रीज इसके पास में है, पीछे गल्फ ऑफ एडन। क्लियर? चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल भी इंपॉर्टेंट है, इसको हम लोग अगेन जीएस पेपर नंबर 2 हेल्थ से इसको लिंक कर सकते हैं। यहाँ पे क्या बात की जा रही है? No job quota for people with blood disorders. देखो मैं आपको बताता हूँ हुआ क्या है। अब गवर्नमेंट जॉब्स में अलग अलग कोटाज भी आपको देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। अब अलग अलग कोटा में दोस्तों एक कोटा है डिसेबिलिटी का, जो भी यहाँ पर डिसेबिलिटी का सेक्शन है वो भी यहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है। अब क्या है डिसेबिलिटी में सरकार ने यह बोला है कि जो ब्लड डिसऑर्डर होते हैं, जिनके यहाँ पर जिनको एक खून की एक बेसिकली बीमारी है, उनके लिए कोई कोटा नहीं है इस गवर्नमेंट जॉब में। जो डिसेबिलिटी, मेन डिसेबिलिटी होती है, जिनको दिखाई नहीं दे रहा है, है ना, या सुनाई नहीं दे पा रहे हैं वो, आ, या फिर कह सकते हो कि और किसी और प्रकार की डिसेबिलिटी से गुजर रहे हैं, इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी है, तो इस प्रकार की अगर कोई प्रॉब्लम से गुजर रहा है तो उनके लिए वो कोटा है, ब्लड डिसऑर्डर वालों के लिए कोटा नहीं है, ये बात यहाँ पर बोली गई है, ठीक है।
क्योंकि यहाँ पर कहा जा रहा था कि तीन ब्लड डिसऑर्डर को पहले ऐड किया गया, थैलेसेमिया, ये आप देख पाओगे दोस्तों, थैलेसेमिया, हेमोफीलिया, सिकल सेल। अब तीनों के बारे में मैंने आपको पढ़ा रखा है, वैसे अगर आपको पता हो क्या है थैलेसेमिया, सिकल सेल, हेमोफीलिया, ये सब खून से संबंधित बीमारियां हैं। जैसे फॉर एग्जांपल सिकल सेल की बात करेंगे तो यहाँ पे जो हमारा आरबीसी होता है, रेड ब्लड सेल, इसका शेप बदल जाता है, गोल से ये शेप इसका ऐसा हो जाता है, ठीक है। और इसकी वजह से जो ब्लड है ये बॉडी में सही से फ्लो नहीं हो पाता, बॉडी पीली पड़ने लगती है, पेन बहुत होने लगता है, वो कहलाता है सिकल सेल डिजीज़। तो और ऐसे ही यहाँ पर सिकल सेल की तरह थैलेसेमिया भी होता है। हेमोफीलिया के अंदर में लगातार खून निकलता रहता है। तो ये बहुत बड़ी बड़ी प्रॉब्लम्स है दोस्तों, ब्लड डिसऑर्डर्स हैं। तो यहाँ पर कहना है कि अगर कोई व्यक्ति इन तीन प्रकार की ब्लड डिसऑर्डर से गुजर रहा है तो वो गवर्नमेंट जॉब्स के अंदर रिजर्वेशन के लिए एलिजिबल नहीं होगा, क्योंकि ब्लड डिसऑर्डर्स को हमने पर्सन विद डिसेबिलिटीज एक्ट 2016 में कवर नहीं किया है। तो ये जो तीनों ब्लड डिसऑर्डर्स हैं दोस्तों, इनको यहाँ पर कह सकते हो कि अच्छा इसमें कवर किया है, लेकिन अगर आप मानोगे ना तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि एक प्रकार का डिसऑर्डर नहीं है। गवर्नमेंट का कहना यहाँ पर यह है कि एक प्रकार के अगर हम डिसऑर्डर देखेंगे तो डिसऑर्डर नहीं है। Thalassemia are not eligible for reservation in government jobs. Centre का कहना है, सेंट्रल गवर्नमेंट का कहना है कि 4% जो कोटा गवर्नमेंट जॉब्स में अवेलेबल किया गया था वो केवल जिनको दिखाई नहीं दे रहा है या सुनाई नहीं दे पाता है या बहुत कम दिखाई दे रहा है या सुनने में प्रॉब्लम है या कह सकते हो कि लोकोमोटर डिसेबिलिटी है, सेरेब्रल पैल्सी है, लेप्रोजी है, ठीक है, इस प्रकार की कोई प्रॉब्लम है तो उनके लिए यहाँ पर यह कोटा रखा गया है, जिस वजह से ये न्यूज़ में है। तो करना क्या है, आर्टिकल इंपॉर्टेंट है। अब आर्टिकल में एग्जाम के पर्सपेक्टिव से आपने थोड़ा सा ना जो डिसेबिलिटी उसके बारे में जानना होगा। डिसेबिलिटी क्या है, right to person with disabilities act 2016 क्या है, जो डिसेबल पर्सन है वो क्या क्या प्रॉब्लम आज के समय पर फेस कर रहे हैं, इसको लेकर एक स्पेसिफिक डेटा हमारे देश में क्या स्टैंड करता है, ठीक है। तो जब बात करते हैं डिसेबिलिटी की, तो दोस्तों यहाँ पे कहीं ना कहीं दुनिया भर में लगभग 1.3 बिलियन पीपल ऐसे हैं जो कहीं ना कहीं किसी ना किसी प्रकार की डिसेबिलिटी से गुजर रहे हैं, जिसमें से 80% लोग डेवलपिंग कंट्रीज में हैं और कह सकते हो कि और इन डेवलपिंग कंट्रीज में, में भी इन 80 में से 70% लोग गाँव में रह रहे हैं। आज का जो करंट सिस्टम है, अगर हम डिसेबल पर्सन के लिए देखें तो जो व्यक्ति डिसेबिलिटी से गुजर रहा है वो और भी कई सारी परेशानियों से गुजर रहा है, जैसे गरीबी, प्रॉपर एजुकेशन ना होना, प्रॉपर उनके पास में अवसर ना होना, एम्प्लॉयमेंट का काम ना कर पाना, डिस्क्रिमिनेशन होना सोसाइटी के अंदर में, ऐसी कई सारी प्रॉब्लम्स हैं यहाँ पर वो व्यक्ति गुजर रहा है, ऐसा यहाँ पर बोला गया। अब जो ये डिसेबिलिटी की एक प्रॉपर डेफिनेशन है वो क्या है, पहले ये समझ लेते हैं। तो rights of person with disabilities act 2016 के अकॉर्डिंग यहाँ पे बोला जा रहा है एक व्यक्ति डिसेबल तभी कहलाएगा जब कहीं ना कहीं उसका शरीर का कोई अंग यहाँ पर कहीं ना कहीं किसी ना किसी कारण की वजह से काम करना बंद कर दिया है, फिजिकल, मेंटल या इंटेलेक्चुअल या सेंसरी एबिलिटी के ऊपर कहीं ना कहीं असर पड़ा है, तो वो व्यक्ति यहाँ पर डिसेबल कहलाएगा, ठीक है। यानी कि डिसेबिलिटी में चार मेन कैटेगरीज हैं, जो इम्पेयर डिसऑर्डर है, फिजिकल यहाँ पर डिसेबल है, डेवलपमेंटल डिसेबिलिटी है, इमोशनल डिसेबिलिटी, अगर इस प्रकार की कैटेगरीज में है तो यहाँ पर वो डिसेबल कहलाएगा।
अब थोड़ा ये जान लेते हैं भारत में आखिरकार डिसेबिलिटी का स्टेटस क्या है। वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट आई है, उसके अकॉर्डिंग बोला जा रहा है कि 5 से लेकर 8% भारत की जो आबादी है वो कहीं ना कहीं डिसेबिलिटी से गुजर रही है। एनएसएसओ का एस्टिमेट है कि 2.2% जो पॉपुलेशन है वो कहीं ना कहीं डिसेबल है। और यहाँ पर नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5, जो 5 का सर्वे है 2019 से 21 का, उसने ये बोला 4.5% ऑफ द पॉपुलेशन आज के समय पर हमारी डिसेबल है। तो डिसेबिलिटी के केसेस इंडिया में भी बहुत ज़्यादा हैं और कहीं ना कहीं ये डिसेबिलिटी के केसेस और बदतर तब हो जाते हैं जब यही डिसेबिलिटी वाले पर्सन अलग अलग प्रकार की चुनौतियों से गुजरते हैं। जैसे पहली चुनौती है वो है लिमिटेड अवेयरनेस। ठीक है, अब ये क्या है, पहला चैलेंज इनके लिए यह है कि इनको सरकारी स्कीम्स के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं होती। इनके लिए कई सारी गवर्नमेंट स्कीम्स आती हैं जो कि पीपल विद डिसेबिलिटीज़ को बेनिफिट्स प्रोवाइड करवा सकती हैं, बट इसके बारे में ज़्यादा जागरूक ना होना ये कहीं ना कहीं इनके लिए थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो जाता है। दूसरा यहाँ पे अगर आप देखोगे, ये जो यहाँ पर इनका चैलेंज फेस करना पड़ रहा है वो है lack of accessibility and infrastructure. कहने का मतलब है बहुत सारे ऐसे पब्लिक प्लेसेस हैं, चाहे वो स्कूल हो, हॉस्पिटल हो, ट्रांसपोर्ट सिस्टम हो, गवर्नमेंट ऑफिस हो, कि वहाँ पर इनके लिए कोई प्रॉपर फैसिलिटीज़ नहीं है, इनकी ज़रूरतें वहाँ पर पूरी नहीं हो पा रही हैं। ठीक है, तो कहीं ना कहीं ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है। यूनिसेफ की एक रिपोर्ट है जिसके अकॉर्डिंग बताया गया है कि जो बच्चे डिसेबिलिटी से गुजर रहे हैं उनको भी कहीं ना कहीं दोस्तों जो ये बेनिफिट्स है वो नहीं मिल पा रहे हैं। तीसरा जो चैलेंज है वो है limited access to education and employment. जो पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ हैं स्पेशली गांव वाले एरिया में, उनको कहीं ना कहीं पढ़ाई लिखाई के लिए कोई अवसर नहीं मिल पा रहा है, रोजगार नहीं मिल पा रहा है और कहीं ना कहीं उनके लिए कोई प्रॉपर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन भी नहीं है, वोकेशनल ट्रेनिंग भी नहीं है। अगर कोई इस प्रकार की चीज़ें होती उनको हम स्किल्स प्रोवाइड करवा दे तो वो आगे अपना कंट्रीब्यूशन देते, बट उनको यहाँ पर जब स्टार्टिंग से ही जब चीज़ें सीखने का अवसर नहीं मिल पा रहा तो आगे कैसे बढ़ेंगे। फिर एक और चैलेंज है वो है परसेप्शन एंड स्टिग्मा। जो पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ हैं कभी कभी यहाँ पर आप देख पाओगे इनको सोसाइटी में लोग एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, कहीं ना कहीं डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है इनके साथ में। उसके अलावा दोस्तों lack of legal and policy support. कहने का मतलब है अगर आप देखोगे तो इंटरनेशनल लेवल पर डिसेबिलिटी पर्सन्स के लिए बहुत सारे अलग अलग प्रकार के लॉज हैं, इंटरनेशनल लॉ जो इनके हक की बात करते हैं। For example United Nation Convention on the Right of Person with Disabilities Act 2007, इतना ही नहीं Right of Person with Disabilities Act 2016, ऐसे कई सारे लॉज आपको देखने को मिलेंगे जो भारत सरकार ने अप्रूवल दे रखा है और अप्रूवल देने के बावजूद भी क्या होता है, इन लॉज का जो इम्प्लीमेंटेशन है वो हम नहीं कर पा रहे हैं। हमने केवल अप्रूवल दे दिया है लेकिन इसको लागू नहीं कर पा रहे हैं, तो ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है। अब आप देखोगे UPSC ने यहीं से एक क्वेश्चन पूछ लिया था 2011 के अंदर में। अब थोड़ा सा यहाँ पे लॉजिक लगाओगे तो ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। क्वेश्चन क्या बोलता है, India is home to lakh of person with disabilities. Bharat में लाखों लोग हैं ऐसे जो डिसेबिलिटी से गुजर रहे हैं। Then what are the benefits available to them under the law.
उनके लिए क्या क्या बेनिफिट्स अवेलेबल हैं इन तीनों में से ये आपने बताना है। Option number A, free schooling till the age of 18 in the government run school, सरकारी स्कूल में 18 साल की उम्र तक फ्री में स्कूलिंग प्रोवाइड करवाना, ये बेनिफिट है। दूसरा, preferential allotment of land for settling a business, business करने के लिए यहाँ पर कुछ लैंड को यहाँ पे उनको प्रोवाइड करवाना। तीसरा, जो पब्लिक बिल्डिंग्स है, सरकारी बिल्डिंग्स में रैम्प्स वगैरह उनको प्रोवाइड करवाना जिससे वो आराम से चढ़ सकें। तो बताओ इन तीनों बेनिफिट्स में से क्या बेनिफिट्स अवेलेबल करवाए जा रहे हैं। तो वैसे अगर मैं आपको बताऊं तो उसका जो सही उत्तर है, करेक्ट आंसर है, वो तीनों है। तो तीनों ही बेनिफिट्स दोस्तों यहाँ पे प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं लाख ऑफ पीपल्स को, लैक्स ऑफ पीपल को जो कि डिसेबिलिटी से गुजर रहे हैं। तो 2011 का ऐसा एक डायरेक्ट प्रश्न आया। नाउ फाइनली आते हैं हम लोग अपने Editorial Discussion पे। आज हमारे पास में बढ़िया बढ़िया एडिटोरियल्स हैं। सबसे पहला एडिटोरियल आपके स्क्रीन पर यहाँ पे नजर आएगा, grass root democracy as a bulwark against Maoists. ठीक है, The Hindu में कल भी यह पब्लिश हुआ था। तो ये मॉइस्ट को लेकर जो नक्सलवाद है उसको लेकर बात करता है। नक्सलवाद कितनी बड़ी प्रॉब्लम है, छत्तीसगढ़ के अंदर में किस तरीके से नक्सलवाद फैला हुआ है, आज तो फिलहाल कम हो चुका है। तो वहाँ पे सरकार को क्या करना चाहिए, क्योंकि दोस्तों इलेक्शंस जब भी होते हैं तो नक्सलवाद या फिर जो नक्सलिज्म को फॉलो कर रहे हैं वो वहाँ पे इलेक्शंस नहीं होने देते प्रॉपरली। तो क्या करना चाहिए उन सभी लोगों के लिए, ये सब कुछ यहाँ पे डिस्कशन किया गया है इस पर्टिकुलर एडिटोरियल के अंदर में। बहुत शानदार एडिटोरियल, सबसे इंपॉर्टेंट एडिटोरियल। दूसरी बात, आज का मेंस का क्वेश्चन भी यहाँ पर इसी एडिटोरियल के ऊपर बेस्ड है, तो अच्छे से सुनना ताकि एक बढ़िया सा आंसर लिख सको। चलिए फिर शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे बात ये हो रही है कि अभी रिसेंटली कई सारे राज्यों के अंदर में इलेक्शंस हुए, 5 राज्यों में स्पेशल इलेक्शंस हुए, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, मिजोरम, तेलंगाना। हुआ क्या, जो नॉर्थ स्टेट्स है वहाँ पर बीजेपी गवर्नमेंट ने जीत हासिल की है। छत्तीसगढ़ भी यहाँ पर वो राज्य है जिसमें असेंबली इलेक्शंस हुए हाल ही में। ठीक है, अब जब इलेक्शंस हुए वो ख़त्म हुए तो हमने ये देखा कि इलेक्शंस में ट्राइबल वोट्स का भी एक इंपॉर्टेंट रोल होता है। ठीक है, अब छत्तीसगढ़ के अंदर बहुत सारी ट्राइबल पॉपुलेशन भी आपको देखने को मिल जाती है, तो उनका वोट भी यहाँ पे गवर्नमेंट को मिला है। लेकिन कहीं ना कहीं छत्तीसगढ़ में एक ऐसे रीजन्स भी हैं जहां पर मॉइस्ट बहुत ज़्यादा रहते हैं। मॉइस्ट मतलब नक्सलवाद, ठीक है, मॉइस्ट बोलते हो, नक्सलवाद बोलते हो उनको, है ना, ये सब यहाँ पे हम लोग को बोलते हैं। अब होता क्या है दोस्तों कि जो वैसे रीजन है जहाँ पर मॉइस्ट सबसे ज़्यादा है, कौन होता है आगे बताऊंगा, डोंट वरी। हुआ क्या कि इन्होंने इलेक्शंस को बॉयकॉट हमेशा से किया है। इन्होंने बोला है कि देखो इलेक्शंस वगैरह हमें नहीं चाहिए, हमें सरकार हटानी है, हमको अपने हिसाब से चीज़ें चलानी है। तो इनके आसपास के जो रीजन में लोग रह रहे होते हैं उनको भी कहीं ना कहीं ये रोकते हैं, उनको भी इलेक्शंस में वोटिंग देने से जाने से मना करते हैं, क्योंकि ये आइडियोलॉजी के लोग लोगों को अपनी ही आइडियोलॉजी में कन्वर्ट करते हैं कि गवर्नमेंट हमारे लिए नहीं है, हमें हथियार उठा के गवर्नमेंट हटानी है, खुद अपने पद पर आना है, खुद यहाँ पे अपने हिसाब से चलना है। तो ये बेसिकली यहाँ पर इनकी एक आइडियोलॉजी होती है। तो कहीं ना कहीं तो ये दिक्कत जो हुई है, ये मॉइस्ट अभी भी जो इंडिया में है, नक्सलिज्म जो इंडिया में है अभी, उसको टैकल किया जा सकता है, उससे निपटा जा सकता है। तो उससे निपटने के लिए क्या करना होगा, क्योंकि पहली बात तो नक्सलिज्म इंडिया में अगर है तो उसके पीछे कई सारे कारण हैं, वो कारण हमें सुधारने होंगे।
ऐसा कुछ यहाँ पे इस एडिटोरियल में समझा है, बेहतरीन तरीके से समझेंगे एक एक करके। तो पहले ये जान लेते हैं कि एल डब्ल्यू ई होता क्या है, लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म क्या होता है। कहोगे अभी तो हम नक्सलिज्म पढ़ रहे थे। अब दोस्तों तीन वर्ड होते हैं, मॉइस्ट, नक्सलिज्म या फिर लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म। तीनों का मतलब एक ही है, यही यहाँ पर इसी आइडियोलॉजी वाले पर्सन। तो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म को हम लोग लेफ्ट लेफ्ट विंग टेररिज्म या रेडिकल लेफ्ट विंग मूवमेंट के नाम से भी जानते हैं। इनकी जो पॉलिटिकल आइडियोलॉजी है वो अलग है। इनका क्या कहना है, इनका ये टारगेट होता है कि सरकारी जो है, सरकार इंस्टीट्यूशंस जितने भी हैं, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज जितनी भी हैं, उन सबको टारगेट बना के ख़त्म करना, सरकार को हटाना, खुद अपने उनके पद पर आना, खुद यहाँ पर रूल करना, ये इनका मेन टारगेट है। और हटाने के लिए, सरकार को हटाने के लिए हथियार का यूज़ करना। तो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म जो मूवमेंट है इंडिया में दोस्तों, इसकी शुरुआत होती है 1961 के अंदर में, वेस्ट बंगाल के अंदर में, नक्सलबारी के अंदर। इस चक्कर में इसको नक्सलिज्म भी बोलते हैं। तो शुरुआत ही नक्सलबारी से हुई थी और आज कई सारे स्टेट्स के अंदर में नक्सलिज्म फैला हुआ है। तो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म का प्रेजेंस भारत में कहाँ पर है, पहले ये डिस्कस कर लेते हैं। हमारे होम मिनिस्ट्री का डेटा है, इन्होंने ये बोला है कि 10 राज्यों के अंदर जो छोटे छोटे डिस्ट्रिक्ट्स हैं, तो ऐसे 10 राज्यों में टोटल 90 डिस्ट्रिक्ट्स आज के समय पर लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म से अफेक्टेड हैं। और वो राज्य कौन कौन से हैं जहाँ पर नक्सलिज्म है अभी भी, तो वो है आंध्र प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, केरला, झारखंड, महाराष्ट्र, उड़ीसा, तेलंगाना और वेस्ट बंगाल। और इनमें से भी जो सबसे ज़्यादा अफेक्टेड राज्य आपको देखने को मिलेंगे तो वो है छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा, बिहार। ये वो है एरियाज हैं दोस्तों, या वो स्टेट्स है जहाँ पर लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म का स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस है, बहुत ज़्यादा है। कई बार इनकी भिड़त भी हो जाती है, जो हमारी फोर्सेस हैं उनको रोकने के लिए जाती हैं, और इनसे लड़ते लड़ते कई सारे जवान हमारे शहीद हो जाते हैं। छत्तीसगढ़ में आपने देखा भी होगा। तो झारखंड, छत्तीसगढ़ में ये सारे रीजन्स आपको नजर आएंगे जहाँ पर नक्सलिज्म अभी भी हमको देखने को मिलता है। सवाल यह है कि ये जो नक्सलिज्म है या लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म है, इसके पीछे के मेन कारण क्या है। पहला मेन कारण है इनइक्विटेबल डेवलपमेंट, इंपॉर्टेंट। अब यहाँ पे सुनना, क्यों लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म बढ़ा, क्यों नक्सलिज्म भारत में है, उसके पीछे का कारण पहला क्या है। ज़्यादातर जो यहाँ पर नक्सलिज्म से अफेक्टेड एरियाज हैं दोस्तों, वहाँ पे डेवलपमेंट हुआ ही नहीं है, ज़्यादा विकास ही नहीं हुआ है। वहाँ पे पॉवर्टी, जो गरीबी है, उच्च लेवल पर है, लोगों के पास में रोजगार नहीं है, लोग पढ़े लिखे नहीं है, कुपोषण अपने आप में बड़े लेवल पर है। तो ये सब चीज़ें क्या हैं, ये एक मेन कारण है लोगों को यहाँ पर कहीं ना कहीं इस आइडियोलॉजी में कन्वर्ट करने के लिए। तो जो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म ग्रुप आपको देखने को मिलता है, ये कहीं ना कहीं ऐसे ही लोगों को पकड़ते हैं, ऐसी आइडियोलॉजी के कुछ लोग होते हैं पहले से ही। अब ऐसे लोगों को पकड़ते हैं जो यहाँ पर ऐसे पीड़ित हैं, वो उनको लैंड से हटा दिया गया। कई बार क्या होता है, सरकार फॉरेस्ट के लिए कानून लेकर आई, जंगल बचाने, जंगल से लोगों को निकाल दिया। अब लोग जब हट रहे थे, एक जगह से दूसरी जगह पर जा रहे थे, तो नक्सलिज्म आइडियोलॉजी वाले लोग उनके पास पहुंचे, उनसे कहा देखो ऐसा ऐसा है, यहाँ पर आप हमारे साथ आओ, हम आपको खाना देंगे, लेकिन करना क्या, हथियार उठाओ, लड़ो।
ठीक है, गवर्नमेंट के खिलाफ लड़ो। तो दोस्तों यहाँ पर इस तरीके से जो ये चीज़ है वो एक्सपैंड होती हुई चली गई। तो पहला रीज़न तो ये हुआ डेवलपमेंट ना होना प्रॉपर। दूसरा रीज़न है governance deficit. Left wing extremism affected areas जो है कहीं ना कहीं वहाँ पे सरकार का प्रॉपर गवर्नेंस नहीं है, एडमिनिस्ट्रेशन नहीं है, तो इस चक्कर में भी कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स ज़्यादा बढ़ी हैं। लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म जो ग्रुप है दोस्तों, ये हमेशा से ही वॉयलेंस का इस्तेमाल करते हुए नजर आए। इलेक्शंस नहीं होने देते, पंचायत इलेक्शंस नहीं होने देते, जो डेवलपमेंट स्कीम्स है उनको भी हमेशा डिसरप्ट करते हैं। किससे? हिंसा से, वॉयलेंस से, हथियार उठाकर। ये काम लंबे समय से ये करते हुए नजर आए हैं। स्टेट की जितनी भी संस्थान है वो सब यहाँ पर कमज़ोर पड़ जाती हैं। यहाँ पर अगर आप देखोगे लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म ग्रुप जो है इनका इन्फ्लुएंस इस तरीके से अपने एरियाज में बढ़ चुका है। अब आइडियोलॉजिकल अपील, ये भी एक मेन रीज़न आपको देखने को मिलेगा जिससे नक्सलिज्म इंक्रीज हुआ। लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म के जो ग्रुप हैं दोस्तों वो ये क्लेम करते हैं क्या कि जो एक्सप्लॉइटेड क्लास हैं दोस्तों, ठीक है, है ना, आ, वो कहीं ना कहीं क्या करेंगे, जो एक्सप्लॉइटेड क्लास है उनको यहाँ पर ऊपर जोर भी देते हैं, उनको अपनी आइडियोलॉजी में बदलते हैं। फिर वो सभी लोग डेमोक्रेसी को रिजेक्ट कर देते हैं कि हमें पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी ये सारी चीज़ें हमें नहीं चाहिए, हम केवल क्या करेंगे, हथियार उठा के सरकार हटाएंगे। अब क्या होता है, इनको इंस्पिरेशन कहाँ से मिल रहा है, ये सब कहाँ से आ रहा है? तो ये माओ ज़ेडोंग की टीचिंग्स हैं सारी की सारी। माओ ज़ेडोंग की टीचिंग से ही ये सब इंस्पिरेशन लेते हैं। माओ ज़ेडोंग जो कि एक चाइनीज कम्युनिस्ट लीडर था, तो यहीं से टीचिंग से नक्सलबारी के अंदर में पूरा बवाल हुआ था, जिसके बाद दोस्तों ये नक्सलिज्म फैलता हुआ चला गया। अभी भी लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म ग्रुप्स में कई सारे ग्रुप्स ऐसे हैं जिनका लिंक दूसरे बड़े बड़े ग्रुप से है। इंडिया में सेपरेटिस्ट मूवमेंट कई सारी जगह पर चला रहे हैं, भारत को अलग अलग हिस्सों में बांटने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पर ये लोग ग्रुप्स, इनको और ज़्यादा सपोर्ट मिल जाता है दूसरे ग्रुप्स का। अब हुआ क्या, जब इतना बड़ा प्रॉब्लम चल रहा है तो गवर्नमेंट ने कोई स्टेप नहीं उठाया। देखो भारत सरकार ने कई सारे स्टेप्स उठाए हैं, ये अगर आप देखो तो पहला हम सिक्योरिटी मेजर की बात करेंगे तो सिक्योरिटी मेजर में जो पहला कदम उठाया गया, जो सीएपीएफ है, सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस, इनको तैनात कर दिया। सीआरपीएफ, बीएसएफ, आईटीबीपी, इन सबको लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म एरियाज में तैनात कर दिया जहां पर भी ये सबसे ज़्यादा है, ताकि इस प्रकार के इंसर्जेंसी ऑपरेशन को काउंटर किया जाए और वहां पे पुलिस के प्रेजेंस को इंप्रूव कर दिया गया है। दूसरा जो सिक्योरिटी मेजर है वो है स्ट्रेंथनिंग स्टेट पुलिस। सरकार ने फाइनेंशियल और लॉजिस्टिकल सपोर्ट दोनों यहाँ पे प्रोवाइड करवाया है। किसको? अपने पुलिस फोर्सेस को, ताकि पुलिस फोर्सेस को और ज़्यादा मॉडर्नाइज किया जा सके और इन लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म जैसे ग्रुप को यहाँ पे काउंटर किया जा सके। तीसरा कदम उठाया है एस्टेब्लिशमेंट ऑफ स्पेशलाइज्ड यूनिट्स। अलग अलग special unit, for example cobra commando, greyhounds, इनको यहाँ पर तैयार किए हैं। अलग अलग यूनिट्स हैं दोस्तों, इनको केवल और केवल ऐसे नक्सलाइट लीडर्स को ख़त्म करने के लिए, इनके कैंप्स के खिलाफ लड़ने के लिए तैयार किया गया है। तो सिक्योरिटी के पर्पज से सरकार ने ये तीनों इनिशिएटिव स्टार्ट किए। और फिर बात आती है इन डेवलपमेंट इनिशिएटिव। अब हमने विकास करना भी शुरू कर दिया है गवर्नमेंट ने उन एरियाज के अंदर में, ताकि उनकी जो आइडियोलॉजी है वो यहाँ पर बदले।
तो पहला जो इनिशिएटिव है वो है इंटीग्रेटेड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स। सरकार ने अलग अलग प्रकार की स्कीम्स लॉन्च की हैं, जैसे इंटीग्रेटेड ट्राइबल डेवलपमेंट प्रोग्राम हो गया, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना हो गया। अब ये जो स्कीम्स हैं इनका मेन पर्पस क्या है? इंफ्रास्ट्रक्चर को इंप्रूव करना लेफ्ट विंग अफेक्टेड एरियाज में और उनको एक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करवाना, है ना, उनकी जो बेसिक नीड्स हैं जैसे पढ़ाई लिखाई है, हेल्थ केयर है, उस पर पैसा खर्च करना। तो ऐसे काम करने शुरू हो चुके हैं। दूसरा इनिशिएटिव है स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम। सरकार ने यहाँ पर स्किल्स डेवलपमेंट ट्रेनिंग शुरू कर दी है यूथ को देने के लिए, स्पेशली जो लेफ्ट विंग अफेक्टेड एरियाज है जहाँ पर ये एक्सट्रीमिज्म सबसे ज़्यादा हो रहा है, वहाँ के आसपास के लोग इस आइडियोलॉजी में कन्वर्ट ना हो जाएं, इसलिए उनके लिए स्किल डेवलपमेंट शुरू कर दिया गया है, है ना, उनको एम्प्लॉयमेंट मिल रहा है। तो इससे क्या हो रहा है, वो नक्सलिज्म में या ऐसा जो नक्सलाइट रिक्रूटमेंट होता है वहाँ पे नहीं जाते, ठीक है, उनको पता है गवर्नमेंट कर रही है यहाँ पे इनके लिए। फिर उसके बाद में थर्ड जो स्टेटमेंट है वो है promotion of sustainable livelihoods. Schemes जैसे कि वन धन विकास केंद्र हो गया, एमजी नरेगा हो गया, इसका मेन मकसद है एक प्रॉपर लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटी क्रिएट करना, एक रोजगार देना ट्राइबल कम्युनिटीज़ को, जिससे यहाँ पर वो क्या कर सकें, अपना जीवन व्यतीत कर सकें बिल्कुल आराम से। इतना ही नहीं, सरकार ने फिर लैंड राइट्स को लेकर भी यहाँ पर कह सकते हो काम किया है। For example land rights provide करवाए इनको। सरकार ने यहाँ पर स्टेप उठाया है ताकि आ, कह सकते हो इनकी जो ज़मीनें वगैरह इनके पास में रहें उसके ऊपर इनका प्रॉपर हक रहे, क्योंकि कभी कभी इनको ज़मीन से हटा दिया जाता है, एरिया से हटा दिया जाता है, जो कि मेन कारण बनता है इनको नक्सलिज्म में कन्वर्ट होने का, क्योंकि फिर क्या करता है ये उस आइडियोलॉजी में चले जाते हैं। दूसरा जो यहाँ पर स्टेप उठाया गया है फॉरेस्ट राइट एक्ट 2006 का जो एक कानून है दोस्तों, इसने कहीं ना कहीं जो ट्राइबल कम्युनिटीज़ हैं इनके जो हक हैं, इनके जो राइट्स हैं, उसको यहाँ पर एक पहचान दी है कि भैया हाँ फॉरेस्ट के रिसोर्सेज के ऊपर इनका भी एक प्रॉपर हक है, है ना। इनको यहाँ पर और ज़्यादा इनका जो मेन मकसद है वो यह है कि इन सभी एरियाज़ को सशक्त बनाया जाए, इन लोगों को और ज़्यादा शक्ति प्रोवाइड करवाई जाए। तो यहाँ पर एक सपोर्ट मिल गया इन लोगों को। फिर ग्रीवेंस रेड्रेसल मैकेनिज्म स्टार्ट किया सरकार ने, यहाँ पर एक प्रॉपर बॉडी बना दी ग्रीवेंस रेड्रेसल मैकेनिज्म को लेकर कि भाई मान लो कोई लोकल कम्युनिटी है वहाँ पर, उनके कोई राइट का हनन हुआ है, उनकी ज़मीन वगैरह छीनी गई है, तो वो अपनी कंप्लेंट कर सकें, अपने दुख वहाँ पे बता सकें, जिसके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। समझ गए? तो उनके राइट्स की सुरक्षा करने के लिए भी यहाँ पर कदम उठाए गए, जिसकी वजह से मेन पर्पस क्या है, इनको रोका जा सके, नक्सलिज्म को कंट्रोल किया जा सके, क्योंकि लैक ऑफ डेवलपमेंट भी एक सबसे मेजर और वन ऑफ द मेजर कारण आपको देखने को मिल जाएगा, जिसकी वजह से नक्सलिज्म इंक्रीज हो रहा है। फिर कुछ और स्टेप सरकार ने उठाए, फॉर एग्जाम्पल समाधान डॉक्ट्रिन। लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म का सबसे बड़ा सोल्यूशन समाधान। समाधान की अपने आप में फुल फॉर्म है क्या? स्मार्ट लीडरशिप, ए से अग्रेसिव स्ट्रेटेजी, एम से मोटिवेशन ट्रेनिंग, ए से एक्शनेबल इंटेलिजेंस, डी से डैशबोर्ड बेस्ड केपीआई, एच से हार्नेसिंग टेक्नोलॉजी, ए से action plan for each theatre, N से नो एक्सेस टू फाइनेंसिंग। आपसे क्वेश्चन बन सकता है दोस्तों, क्या क्वेश्चन बनेगा? समाधान हाल ही में न्यूज में था, ये किस चीज के लिए लाया गया, ये किस चीज का सोल्यूशन है? तो यह है लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म नाम की प्रॉब्लम का एक महत्वपूर्ण सोल्यूशन। आगे आते हैं, हाँ, फिर उसका सरकार ने स्मार्ट पुलिस भी एस्टेब्लिश कर दी है। स्मार्ट पुलिस का अपने आप में एक फुल फॉर्म है। स्मार्ट का फुल फॉर्म क्या है? Strategic management alternate response tactics.
स्मार्ट पुलिस का मेन मकसद है कि जो पुलिस है दोस्तों उनकी जो एफिशिएंसी है उसको और ज़्यादा इंप्रूव करना, ठीक है, ठीक है। अब यहाँ पे आप कह सकते हो कि कुछ और डेटा यहाँ पे प्रोवाइड करवाना, इसका जो मेन मकसद है, जो क्वालिटी है, एफिशिएंसी है पुलिसिंग की, उसको इंप्रूव करना। कैसे? अलग अलग सोर्सेस ऑफ डेटा का यूज़ करना, crime statistics, citizen feedback, social media, हर एक चीज़ का यूज़ करना, ठीक है। तो ये सारे कदम उठाए गए हैं ताकि नक्सलिज्म को कंट्रोल कर सकें। ये इनिशिएटिव उठाए गए ताकि नक्सलिज्म भारत में कम हो, रुके, क्योंकि एक समय पर नक्सलिज्म बहुत ज़्यादा हुआ करता था। अब सवाल यह है, तब सरकार ने जब इनिशिएटिव उठाए तो इसका असर कुछ पड़ा या नहीं पड़ा, ज़रा उसको देख लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर इसका इंपैक्ट क्या पड़ा, पिछले आठ सालों के अंदर लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म का वॉयलेंस तेजी से घटा है। 2022 में जो इंसिडेंट्स हैं वो रिड्यूस हुए हैं। अगर आप 2013 और 2022 को कंपेयर करोगे, एक बहुत बड़ा यहाँ पर रिडक्शन नजर आया है। 75% से ज़्यादा लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म की से संबंधित जो मृत्यु हुआ करती थी वो कम हुई है। 2013 के अंदर 400 लोगों की मृत्यु हुई थी लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म में, और 2022 में कम होकर 98 हो चुके हैं। तो इन सब स्कीम्स के, इन सब प्रोग्राम्स के, ये सारे स्टेप्स जो गवर्नमेंट ने चले हैं, इसके बेनिफिट्स आए हैं, इसका असर दिखा है। साल 2022 में जो रिजल्टेंट डेथ हुई है, कैजुअलिटीज़ हुई हैं हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस को, ये कम हुई है। क्योंकि होता क्या है, अब सिक्योरिटी फोर्सेस को वहीं पर तैनात कर रखा है इन लोगों से लड़ने के लिए, इसमें कई सारे जवान हमारे शहीद हो जाते हैं इनसे लड़ते लड़ते। तो उन सिक्योरिटी फोर्सेस को जो यहाँ पर प्रॉब्लम होती थी वो भी कम हो चुकी है दोस्तों। एक समय पर 68% डेथ हुआ करती थी, वो कम होकर 33% हो चुकी है, ये यहाँ पर बोला जा रहा है। तो इम्पैक्ट तो पड़ा है, लेकिन सवाल ये भी है कि अभी भी गवर्नमेंट को बहुत कुछ करना बाकी है, ऐसा हमारे राइटर बोलते हैं, जिससे कि इसको कंट्रोल किया जा सके, थमाया जा सके। पहली चीज़, हमें पेसा एक्ट को लागू करना होगा। पेसा की फुल फॉर्म है Panchayat extension to scheduled areas act 1996। इस पेसा एक्ट के तहत क्या होगा, वहां के जो एरिया होते हैं, ग्राम सभा जो होती है, लोकल गवर्नमेंट जो होती है, उनको और ज़्यादा पावर मिल जाती है। तो उनको पावर मिल जाएगी और थोड़ा अपने हिसाब से कर पाएंगे, तो इस प्रकार की आइडियोलॉजी खत्म होगी। दूसरा, यहाँ पे हम काम क्या कर सकते हैं, ट्राइबल एम्पावरमेंट एंड रिप्रेजेंटेशन। हमें जो ट्राइबल लीडरशिप है दोस्तों, उसको थोड़ा अच्छे से नर्चर करना होगा, उनको एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करवाना होगा कि उनकी जो आवाज़ है, जो वो कहना चाह रहे हैं, उसकी भी सुनवाई हो सके हमारे देश में। ऐसा ना हो वो पीछे रह जाए, जब उनकी सुनवाई नहीं होगी, उनकी कोई प्रॉब्लम, उनकी दुख कोई नहीं सुन रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है उनको ये कदम उठाना पड़ेगा। लेकिन अब क्या होगा, यहाँ पे उनके लिए थोड़ा सा हमें, आप कह सकते हो, एक ऐसा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करवाना होगा जहाँ पे उनकी सुनाई की जा सके, जो दिक्कतें उनकी उनको समझा जा सके, एक उनका उनका जो दिक्कत है उसको निपटाने के लिए एक्शन लिया जा सके।
समझ गए? फिर तीसरा जो प्रोग्राम हो सकता है वो है डेवलपमेंट प्रोग्राम्स। हमें टारगेटेड डेवलपमेंट प्रोग्राम्स को लागू करना होगा और इससे क्या हो सकता है, जैसे इसमें यहाँ पे infrastructure development, health care, education, employment opportunities ज़्यादा से ज़्यादा प्रोवाइड करवानी होगी। फिर है करंट मॉइस्ट प्रोपेगेंडा। तो हमें यहाँ पे क्या करना होगा, जो मॉइस्ट प्रोपेगेंडा चल रहा है दोस्तों, इसको काउंटर करने के लिए बातचीत करनी शुरू करनी होगी। ठीक है, हम बातचीत नहीं कर पा रहे हैं तो ये डिस्कशंस बढ़ाने होंगे, इनके साथ में कोलैबोरेट करना होगा लोकल मीडिया के माध्यम से, कम्युनिटी लीडर्स के माध्यम से, ताकि यहाँ पर एक एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन समझाई जा सके और जो मिस इन्फॉर्मेशन लोगों को भड़का भड़का कर गलत इन्फॉर्मेशन देकर नक्सलिज्म की आइडियोलॉजीज में बदला जा रहा है उसको रोका जा सके। फिर उसके बाद में यहाँ पर एक और स्टेप है ह्यूमन राइट प्रोटेक्शन। हमें उनके मानव के अधिकार की भी सुरक्षा करनी ज़रूरी है और देखना होगा उनको ज़्यादा डैमेज ना हो, लेकिन उसके हिसाब से हम पूरे मामले को शांत कर सकें। Plus long term strategic plan चलाना होगा। एक कॉम्प्रहेंसिव और लंबा रणनीति को देखते हुए हमें प्लान की ज़रूरत है जिससे कि हम इस इंसर्जेंसी को काउंटर कर पाएंगे। तो ये सारे के सारे सजेशन राइटर ने दिए हैं कि भैया ये सारे काम हम कर सकते हैं। नाउ फाइनली आज का मेंस का क्वेश्चन क्या बोलता है, फटाफट यहाँ पर देखते हैं। आपने इसका बढ़िया सा आंसर लिखना है। क्वेश्चन है, evaluate the measures taken by the government to ensure the protection of human rights in left wing extremism affected areas. सरकार ने क्या क्या कदम उठाए हैं ऐसे एरिया के लिए जो लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म से अफेक्टेड हैं, वहां पर जो लोग रह रहे हैं उनके मानव अधिकार की सुरक्षा करने के लिए कौन से कदम उठाए ये बताना है। बहुत सारी चीजें मैंने आपको बताई। साथ ही साथ में आपने ये भी डिस्कस करना है कि आखिरकार क्या क्या चैलेंजेस यहाँ पे नजर आ रहे हैं गवर्नमेंट के इन मेजर्स के अंदर में और क्या इंप्रूवमेंट्स हमें करने चाहिए, वो भी आपने समझाना है ढाई सौ शब्दों में। तो एक बार हिंदी में रीड कर देता हूं ताकि हिंदी माध्यम वाले एस्पिरेंट्स भी इसको अच्छे से पढ़कर एक बढ़िया सा आंसर लिख सकें। तो क्वेश्चन है, वामपंथी उग्रवाद प्रभावित क्षेत्रों में मानवाधिकारों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए सरकार द्वारा किए गए उपायों का मूल्यांकन करें, चुनौतियों पर चर्चा करें और सुधार का भी प्रस्ताव दें। ढाई सौ शब्दों में आंसर लिखने के बाद में कहाँ पे सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, वहाँ पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav education mains group. जैसे आप फुल फॉर्म लिखोगे मेरा टेलीग्राम चैनल मिलेगा जहाँ पे ऑलरेडी सत्तर हज़ार से ज़्यादा या फिर कह सकते हो सेवेंटी एट थाउजेंड, अठहत्तर हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। आप भी जुड़कर अपने आंसर्स को लिखकर सबमिट कर सकते हो, लेकिन आंसर्स को सबमिट करने के साथ साथ एक छोटा सा काम और करना है दोस्तों। एटलीस्ट सभी लोगों को दो दो आंसर्स रिव्यू करने हैं। जब आप सभी लोग दो दो आंसर्स को रिव्यू करोगे तो बहुत सारे फायदे होंगे आपको भी और सामने वाले को भी। आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे जो आप अपने नोट्स में इंक्लूड कर सकते हो। सामने वाले के आंसर में अगर कोई मिस्टेक होती है तो आप उनको बता सकते हो कि यहाँ यहाँ पर इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है। चलिए आगे आते हैं। Editorial number second, again very important editorial, again GS paper number two health के पॉइंट ऑफ व्यू से रेलिवेंट है। यहाँ पे जो राइटर हैं वो हैं रिजो एम जॉन और दूसरे हैं सुब्बाराव एम, इनका नाम है थोड़ा लंबा है, प्रोनाउंसिएशन गलत हो जाएगा तो समझ जाओ। अब ये दोनों राइटर हैं दोस्तों, इन दोनों ने मिलकर फोकस किया है HFSS foods के ऊपर में। HFSS का मतलब है हाई फैट शुगर सॉल्ट वाले फूड, ऐसा फूड जिसमें फैट ज़्यादा है, शुगर ज़्यादा है या नमक ज़्यादा है, ऐसे वाले खानों के ऊपर में टैक्स लगना चाहिए जिससे कि लोगों की हेल्थ इंप्रूव होगी, ये इनका कहना है। क्योंकि ये जो फूड है जिसमें नमक ज़्यादा है, चीनी ज़्यादा है, फैट ज़्यादा है, ये इंसान को बर्बाद कर रही हैं। क्या है राइटर के कहने, एक एक करके सभी एस्पेक्ट्स को समझेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले अगर आप यहाँ पर ये पैरा देखते हो, मेंशन किया जा रहा है कि जो हाई फैट शुगर सॉल्ट वाला फूड है दोस्तों, एक सबसे बड़ा रिस्क फैक्टर है हमारे देश के अंदर में लोगों की हेल्थ इश्यूज को लेकर। ऐसे खाने की वजह से लोगों में मोटापा बढ़ रहा है, डायबिटीज़ के केसेस बढ़ रहे हैं और हाई ब्लड प्रेशर के मुद्दे नजर आ रहे हैं। वर्ल्ड बैंक रिपोर्ट जो 2019 की है, इसके अकॉर्डिंग पता चलता है दुनिया भर में 70% लोग ऐसे हैं जो कि ओबेसिटी से गुजर रहे हैं, मोटापे से गुजर रहे हैं, और वो जो लोग हैं वो लो और मिडिल इनकम कंट्रीज़ के अंदर में सबसे ज़्यादा हैं। 55%, 55% केसेस गांव वाले क्षेत्र में बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। एक समय पर गांव में यहाँ पर इस तरीके का मोटापा नहीं नजर आता था, बट आज के समय पर गांवों में भी मोटापा बहुत ज़्यादा हो चुका है। ओबेसिटी, और ओबेसिटी केवल एक प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों, ये प्रॉब्लम कहीं ना कहीं इंसान की जान ले रही है, उसके अंदर में ढेरों प्रॉब्लम यहाँ पे बढ़ा रही है। एक मोटे व्यक्ति के अंदर में हज़ारों बीमारियाँ होती हैं, समझ गए, और जितना फिट रहेगा उतनी कम बीमारियाँ। तो यहाँ पे जो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ का बर्डन है इंडिया के अंदर में, ये इंक्रीज हुआ है इतना तेजी से रॉकेट की तरह। भाई क्लियर डेटा यहाँ पर दिया गया है, 1990 में, 1990 में अगर आप देखोगे तो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ का बर्डन 38% था, 2019 में यही बर्डन बढ़कर 65% पहुंच गया। दुनिया भर में दोस्तों इस डिजीज़ का जो ये बर्डन अगर आपको देखना है तो स्टडी ये दिखाती है कि हर साल 1.2 मिलियन मृत्यु हो रही है इंडिया में। किसकी वजह से? इसी खराब डाइट की वजह से। 1.2 मिलियन, 12 लाख लोगों की हर साल जान जा रही है खराब खाने की वजह से, ज़्यादा नमक, ज़्यादा चीनी या ज़्यादा सॉल्ट खाने की वजह से। और इसका इकोनॉमिक इम्पैक्ट भी पड़ता है, ऑब्वियस सी बात है, लोगों की जान गई है तो इकोनॉमी पर इसका असर पड़ेगा सीधा सीधा। तो ये एक प्रॉब्लम है। और बोला जा रहा है हमने अभी इसको अगर नहीं रोका तो ये जो खतरा है, ये जो इकोनॉमी के ऊपर इंपैक्ट पड़ रहा है, ये 2060 तक 480 बिलियन डॉलर तक पहुंच सकता है। इतना लॉस होगा हमारी इकोनॉमी को। अब उसके बाद नेक्स्ट पैरा में राइटर बोलते हैं भारत का जो शिफ्ट है डाइट के अंदर में वो बहुत गंदा तरीके से हुआ है। इंडिया में जो अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड होता है दोस्तों, जिसकी ज़्यादा प्रोसेसिंग हो जाती है, इसका सेक्टर का रेट, ग्रोथ रेट बहुत ज़्यादा तेजी से इंक्रीज हुआ। 2011 से 2021 के बीच में 13.4% की ग्रोथ। दुनिया में सबसे ज़्यादा चीनी का उत्पादन, चीनी के कंज्यूमर हम ही हैं, 2022 का डेटा है।
तो कह सकते हो 50 से 60% जो खाने वाली चीनी है, नमक है और फैट है, ये सब इंडिया में ही प्रोड्यूस हो रहा है, इंडिया में ही कंज्यूम हो रहा है। स्नैक का सेल, सॉफ्ट ड्रिंक्स बहुत सारी बिक रही हैं, कोल्ड ड्रिंक्स बिक रही हैं, इन सब ने क्या कर दिया, ये मामला और बदतर कर दिया। ठीक है, तो ये कहीं ना कहीं केवल हेल्थ रिस्क नहीं है, इसका इंपैक्ट हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ पर भी, हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे लोगों की हेल्थ अगर अच्छी नहीं होगी तो, समझ गए। तो कहीं ना कहीं इनका कंजम्पशन हमें रोकना होगा। और अगर आप देखोगे तो ये पूरा दुनिया भर का ट्रेंड चल रहा है, केवल इंडिया में नहीं। लेकिन कुछ कंट्रीज ने अच्छा स्टेप उठाया, क्या किया, ऐसे फूड के ऊपर में टैक्स बढ़ा दिया, टैक्सेशन यूज करा है। वही मेथड राइटर यहाँ पे रिकमेंड कर रहे हैं कि टैक्सेशन एक बढ़िया तरीका है जिससे ऐसे खाने का कंजम्पशन कम होगा। भाई आपने जो ऐसे शुगर, स्वीट एंड बेवरेजेस, ऐसे ड्रिंक्स वगैरह हैं, इनके ऊपर में टैक्स बहुत ज़्यादा बढ़ा दो। और ये टैक्सेशन वाला सिस्टम 60 से ज़्यादा देश ऑलरेडी अपना चुके हैं। उसके अंदर अगर आप देखोगे तो कुछ तो कंट्रीज ऐसी हैं, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे कुछ कंट्रीज के नाम दिए गए हैं, जिसमें है, एक सेकेंड, हाँ, डेनमार्क, फ्रांस, हंगरी, ये आपको ऊपर नजर आ रहा होगा, Denmark, France, Hungary, Mexico, South Africa, UK, US, ये कंट्रीज आपको देखने को मिल जाएंगी दोस्तों। इन्होंने यहाँ पर पूरा तरह से टैक्स ऐसे वाले फूड्स के ऊपर में लगा दिया है। और हाल ही में कोलंबिया ने जंक फूड लॉ भी पास कर दिया, एक ऐसा लॉ लिया है खाने को लेकर कि भाई एक हाई टैक्स मारेंगे अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड्स के ऊपर में, ताकि यहाँ पे लोगों की जो हेल्थ है वो बची रहे। इंडिया में अगर आप देखोगे तो केरला ने भी ऑलरेडी इस प्रकार का फैट टैक्स इंट्रोड्यूस किया था 2016 में, लेकिन बाद में वो भी काम करना बंद कर गया। अब राइटर बोलते हैं कहीं ना कहीं यहाँ पर जो हाई टैक्स है ये एक बहुत अच्छा रोल निभा सकता है। कैसे, वो समझते हैं। ये जो हाई टैक्स हम लगाएंगे दोस्तों, ये कहीं ना कहीं ऐसा नहीं कि हम सरकार की रेवेन्यू कमाने के लिए लगा रहे हैं, रेवेन्यू कमाने के लिए नहीं है ये टैक्स, ये टैक्स है लोगों की हेल्थ का सुधार करने के लिए, लोगों की डाइट का सुधार करने के लिए। क्योंकि ये डाइट सुधार नहीं होगी तो दूसरी तरफ लोगों के हेल्थ केयर एक्सपेंडिचर्स होंगे। भाई ये सब खाना खा के एक इंसान बीमार पड़ रहा है तो हॉस्पिटल में जाकर तो सही होगा, और हॉस्पिटल में उसका बिल कितना बढ़ाएगा। तो जो हेल्थ केयर एक्सपेंडिचर्स हैं उस फॉर्म में भी यहाँ पे इकॉनमी का ही लॉस हो रहा है, समझ गए। तो अगर हम इस प्रकार का टैक्सेशन लगाते भी हैं तो इससे लोगों का जो हेल्थ केयर है वो बचेगा, अगर ये फूड कंज्यूम नहीं करेंगे वो तो। तो इस प्रकार के टैक्सेस को लगाना कहीं ना कहीं अलग-अलग देशों में जो ये लगाया गया है ये एक अच्छा इंडिकेशन है, और ये हमको भी यही सिखाता है कि भैया ये जो अनहेल्दी आइटम्स हैं अगर इनकी खरीदारी को कम करना या रोकना है तो आप टैक्स लगा सकते हो। अब हमारे दिमाग में एक क्वेश्चन आएगा, क्वेश्चन ये आएगा, तुम तो लोगों का धंधा बंद करवा दो, दुकानें बंद करवा दो, फैक्ट्रीज बंद करवा दो, बेरोजगारी भी तो बढ़ेगी। नहीं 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 नहीं, यहाँ पे राइटर का कहना है कि आपने क्या करना है, टैक्स बढ़ाना है, ठीक है, टैक्स आपने बढ़ाना है ऐसे फूड के ऊपर। और अगर कोई हेल्दी फूड है, हेल्दी डाइट के अंदर में अगर वो कंट्रीब्यूशन दे रहा है तो उसके ऊपर टैक्स कम करना है, उसको ज़्यादा सपोर्ट करना है। इससे क्या होगा, जो कंपनीज हैं वो ज़्यादा हेल्दी फूड्स बनाने के ऊपर में फोकस करेंगी।
ये एक इंपॉर्टेंट स्टेप हो सकता है जो कि सारी चीज़ें बदल सकता है। और अगर आप आज के समय पर जीएसटी का रेट वगैरह देखते हो ऐसे प्रोसेस्ड फूड्स के ऊपर में, जो अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड हैं जैसे सॉल्टी स्नैक्स वगैरह हैं, तो यहाँ पर ना जिसके अंदर कोई न्यूट्रिशनल कंटेंट नहीं, आपको क्या न्यूट्रिशन मिल रहा है? आप अगर चीनी खा रहे हो, आप अगर चॉकलेट खा रहे हो, आप बिस्किट भी खा रहे हो, आपको कोई न्यूट्रिशन मिला बॉडी के अंदर में? क्या भाई मेरे अंदर बॉडी में ये पोषण ऐड हुआ है? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। चीनी कोई न्यूट्रिशन आपके बॉडी में नहीं पहुंचाएगी। जितने भी ये बेवरेजेस हैं, जितने भी ये ड्रिंक्स, सॉफ्ट ड्रिंक्स आपको देखने को मिलेंगी, इन सब के ऊपर टैक्स लगाना और हाई टैक्स लगाना ज़रूरी है। ठीक है, ये करना ज़रूरी है दोस्तों, जिसकी वजह से हम क्या कर सकते हैं, ये जो असर पड़ रहा है लोगों की हेल्थ के ऊपर में इसको कंट्रोल कर सकते हैं। क्लियर हो गया? तो ये बात यहाँ पे राइटर ने बोली है। तो ये एक अच्छा टूल है, अच्छा उपाय है। अगर हमें इस प्रकार की ओबेसिटी, मोटापे वाली बीमारी को रोकना है तो आपने फूड सिस्टम्स के ऊपर में एक मॉनिटरिंग बॉडी बनानी होगी जो अच्छे से इसको देख सके और जो अनहेल्दी फूड्स हैं उनके ऊपर उस प्रकार के टैक्स को इंक्रीज़ कर सके। चलिए, तो ये आर्टिकल होता है हमारा समाप्त। तो ये था हमारा दोस्तों आज का डिस्कशन। आज हमने शॉर्ट आर्टिकल्स ऐड नहीं करें, एक और एडिटोरियल है मैं आपके साथ में कल डिस्कस करूंगा, क्योंकि हमारे पास में ये आर्टिकल मैं भी डिस्कस कर तो दूं, लेकिन इसको लेकर ना एक प्रॉपर नोट्स की ज़रूरत है। ठीक है, तो वो मैं छोड़ना नहीं चाहता, तो मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगा टेलीकम्युनिकेशन बिल 2023 के बारे में, प्रॉपर नोट्स आपको मिलेंगे, मज़ा आएगा, तब आप चीज़ों को अच्छे से समझ पाओगे। अभी फ़िलहाल ऐसे पढ़ लेना काम में नहीं बनेगा, ठीक है, क्योंकि एक रेलिवेंट आर्टिकल, इंपॉर्टेंट आर्टिकल है और आगे भी कई न्यूज़ आती रहेंगी इसको लेकर, समझ गए? तो थोड़ा सा वेट कर लो, इसको मैं आपको प्रॉपर विद प्रॉपर नोट्स समझाऊंगा। आगे आते हैं ना, फटाफट प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन को देख लेते हैं। क्वेश्चन 2023 का था, इन्वेसिव स्पीशीज स्पेशलिस्ट ग्रुप। ये जो ग्रुप है ये कौन से संगठन को बिलोंग करता है? तो इसका सही उत्तर है option number A, International Union for Conservation of Nature, IUCN को बिलोंग करता है यह पर्टिकुलर ग्रुप। ठीक है ना, मिलता है आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।